अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel Fari with kitchen. आज हम बनाएंगे बीफ का भुना हुआ keema जो बहुत ही मज़े का बनता है। चलें बनाना स्टार्ट करते हैं। एक कढ़ाई लेंगे, फ्लेम ऑन कर देंगे, वन कप ऑयल का डालेंगे। अब इस गरम ऑयल में कुछ खड़े मसाले डालेंगे। एक बड़ी इलायची, एक बदियान का फूल, दो लौंग, तीन टुकड़े दालचीनी के डाल देंगे। इसे दो मिनट के लिए गरम ऑयल में कुक कर लेंगे। दो मीडियम साइज़ के प्याज डालेंगे। प्याज को तीन से चार मिनट के लिए कुक कर लेंगे। प्याज का कलर भी माशाल्लाह लाइट ब्राउन आ गया है। तकरीबन चार मिनट हो गए हैं। अब इसमें तीन चॉप किया हुआ टमाटर डालेंगे। टमाटरों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर को दो से तीन मिनट के लिए कुक कर लेंगे ताकि टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाएं। देखिए टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें वन के जी बीफ का keema डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब बीफ की पाँच से छः मिनट तक हाई फ्लेम पे इसकी भुनाई करनी है ताकि कीमे का कलर चेंज हो जाए। देखिए कीमे का कलर बहुत ही ज़बरदस्त चेंज हो गया है। अब इसमें वन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वन और हाफ टेबलस्पून नमक डालेंगे। आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल सकते हैं। वन और half tablespoon chilli flakes डालेंगे। वन टेबलस्पून हल्दी के डालेंगे। वन टेबलस्पून ज़ीरा डालेंगे। वन टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे। वन टीस्पून गरम मसाला डालेंगे। वन टीस्पून ब्लैक पेपर डालेंगे। अब इन सारे स्पाइसेस को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब सारे स्पाइसेस को कीमे में दो मिनट के लिए भून लेंगे। अब इसमें वन कप दही का डालेंगे जिससे कीमे का फ्लेवर बहुत ही जूसी आएगा। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही के साथ कीमे की दो से तीन मिनट भुनाई कर लेंगे। अब इसे 20 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे कवर करके रख देंगे। 20 मिनट हो गए हैं, कवर उठा देंगे। माशाल्लाह खड़े मसाले की खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है। माशाल्लाह ज़बरदस्त बीफ का भुना हुआ keema हमारा तैयार है। वन लेमन का जूस डालेंगे।
वन टेबलस्पून कसूरी मेथी डालेंगे, जिससे खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त आएगी। थ्री सालम सब्ज़ मिर्च डालेंगे। अब इसे सब्ज़ धनिया से गार्निश कर देंगे। तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे कवर करके रख देंगे। तीन मिनट हो गए हैं। बहुत ही ज़बरदस्त कसूरी मेथी की खुशबू आ रही है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब इसे एक बॉल में डिश आउट करना शुरू करेंगे। इस तरह से हमने बॉल में सारा डिश आउट कर लेना है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। लेमन और सब्ज़ धनिया से गार्निश कर लेंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त लुक आई है। आप इस स्पेशल पे भी ये भुना हुआ keema ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। अगर आप मेरी मज़ीद वीडियो देखना चाहते हैं तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको जल्दी मिल सके। अब गरम गरम नान या चपाती के साथ इसे इंजॉय करेंगे। Thank you.